Hello friends, welcome back to my channel Golu ki Saoji Rasoi. आज हम एक नए तरीके का नाश्ता बनाने वाले हैं, जो कि healthy तो होगा ही, साथ में बच्चों को बहुत पसंद भी आएगा। और उसके साथ ही हम बनाने वाले हैं एक चटनी, जो कि वो नाश्ते के साथ बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो चलो बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी मटर के दाने लिए हुए हैं। ये फ्रेश मटर के दाने हैं। ये मैंने मिक्सी के जार में डाल दिए हैं। अब उसके साथ ही उसमें डालूँगी मैं तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक और इसको अभी मैं पीस लूँगी। तो इसको एकदम बारीक पेस्ट नहीं करना है, इसको ऐसे दरदरा ही पीसना है। ये देखो, ये पीस के हो चुका है। यहाँ पर मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया हुआ है और उसमें डाल रही हूँ एक कटोरी suji, आधा कटोरी चावल का आटा और वन फोर्थ कटोरी besan. और इसके साथ ही जो मटर हमने बारीक करके रखे थे वो मैं इसमें डाल रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच दही। तो यहाँ पे मैंने ये खट्टा दही लिया हुआ है। इसके साथ ही अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच चाट पाउडर, एक चम्मच तिल, एक चम्मच शक्कर और स्वादानुसार नमक। अब ये सारे इंग्रेडिएंट को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसको चम्मच से ही हम मिक्स करेंगे। अभी हमें इसका एक बैटर तैयार करना है, तो इसके लिए मुझे इसमें डालना है पानी। तो मैंने वही मिक्सर के पॉट में पानी ले लिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया। ऐसे ही इसको चम्मच से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम मिलाएंगे। इसमें और, और पानी चाहिए तो इसमें मैं और पानी मिला रही हूँ। ऐसे ही थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसकी एक फाइन ऐसे पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखो, ये हमारा बैटर इतनी कंसिस्टेंसी में चाहिए। ऐसे तैयार करके हम 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। चलो तब तक हम चटनी तैयार कर लेते हैं। तो मैंने उसके लिए मिक्सी के जार में दो चम्मच भुने हुए चना दाल, दो चम्मच मूंगफली दाना, दो हरी मिर्च, एक छोटा चम्मच शक्कर, स्वादानुसार नमक, दो चम्मच दही और इसमें जाएगा ढेर सारा धनिया। अब हम इसको अच्छे से पीस लेंगे।
ये देखो, इसमें ये दरदरा सा पिसा हुआ है, हमें एकदम फाइन पेस्ट करनी है, इसलिए मैंने उसमें और थोड़ा सा पानी मिला दिया है। और मैं अब इसकी एकदम फाइन ऐसे पेस्ट तैयार करने वाली हूँ। ये देखो, ये बन गई हमारी चटनी। अब ये चटनी को हमें देना है तड़का। तो उसके लिए मैंने गैस पर तड़का पैन रख दिया है और उसमें डाला हुआ है थोड़ा सा तेल। तेल जब गर्म हो जाए तब हम उसमें डाल देंगे राई और थोड़ी सी हींग। ये तड़का लगाएंगे हम अभी चटनी को। ये देखो, चटनी में तड़का लग चुका है। इससे चटनी की टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगी। ये देखो, ये चटनी हमारी तैयार हो चुकी है। चलो अब इसको रख देते हैं। ये बैटर भी अभी तैयार हो चुका है। अभी इसको हमें पकाना है। तो उसके लिए मैंने गैस पर तवा रख दिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा तेल। और तेल को मैं अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी पूरे तवे में। एकदम ही कम तेल में नाश्ता बनता है। पूरे तवे को तेल से ग्रीस कर लिया है। अब मैं ये जो बैटर हमने तैयार किया था वो लूँगी और इसको ऐसे छोटे चम्मच से दो चम्मच डालकर इसको इसको थोड़ा सा स्प्रेड करके ऐसे बना लूँगी। जितने तवे में आएंगे उतने ही हम बनाएंगे। ये देखो, मैंने चार डाल दिए हैं और इसके ऊपर से अब मैं डाल रही हूँ इसमें किसा हुआ gajar और उसके साथ ही मैं उसके ऊपर से डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ धनिया। तो चारों इस पे मैं gajar और धनिया ऐसे ही डाल दूँगी। ये देखो, और ऊपर से मैं थोड़ा सा तेल लगाकर इसको ऐसे दबा दूँगी और इसको थोड़ा सा और तेल डालकर हम इसको अभी पकने देंगे। इसे नीचे से थोड़ा सा तेल डाल देंगे ताकि वो नीचे से अच्छे से पक जाए। ऐसे ही तेल डालकर इसको अभी हम सात आठ मिनट तक के पकने देंगे। जब ये नीचे से साइड छोड़ना चालू हो जाए तब हम इसको पलटा देंगे, क्योंकि हमें इसको दोनों तरफ से अच्छे से पकाना है। इसमें जो धनिया की खुशबू है वो बहुत ही अच्छी आ रही है। ऐसे ही इसको दोनों तरफ से हमें धीमी आंच पे ही पकाना है। ये देखो, ये दोनों तरफ से अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी। बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये।
ये देखो, ये नाश्ता हमारा तैयार हो चुका है, मस्त पक चुका है, ऊपर से नीचे से दोनों तरफ से पक चुका है। और ये gajar और धनिया बहुत ही मस्त दिख रहा है। आप चाहे तो इस पे और पनीर डाल सकते हो या फिर अगर चीज़ चाहिए तो चीज़ डाल सकते हो। ये देखो, ये अंदर से भी पका हुआ है और ये चटनी के साथ ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है। ये सभी को बहुत पसंद आएगा, तो आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you.